गुड मॉर्निंग बच्चों, ऑनलाइन कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। कक्षा द्वितीय, विषय अंग्रेजी। इसमें आज हम लेसन छः या पाठ छः का अध्ययन करेंगे। तो उससे पहले थोड़ा मीनिंगों का दौरान करेंगे, फिर पाठ का दौरान कार्य करेंगे। तो शुरू करते हैं पहला meaning. W H A T what यानी क्या, T H A T that यानी वह है, I T it यानी वह है या यह है, I S is यानी है। आगे हैं T I ji R tiger यानी चित्ता, सी ओ डब्लू काउ यानी गाय। इसके बाद देखो अगला मीनिंग है जी ओ ए टी गोट यानी बकरी, एच ई एन हेन यानी मुर्गी, H O R S E horse यानी घोड़ा, P E A C O C K peacock यानी मोर। तो इस कार्य को आप अपनी कॉपी में भी करोगे सुंदर सुंदर अक्षरों में और याद भी करोगे। अच्छी तरह इन मीनिंग को याद करके स्लेटें भी भरोगे। इसके बाद देखो अभी अपन शुरू करते हैं लेसन छः का दौरान। तो पहला वाक्य है what is that, वह क्या है। तो सामने देखो क्या दिखाई दे रहा है, tiger. It is a tiger, वे एक चीता हैं। सेकंड नंबर वाक्य है, तो इस वाक्य को थोड़ा ध्यान से देखना है, ये वाक्य गलती से और कुछ लिखा हुआ है, तो इसको इस लाइन को अपन कट कर देते हैं और अपना वाक्य बनाते हैं। What is that, इसको क्या करना है, what is that, वह क्या है। तो इसमें देखो चित्र गलती के कारण नहीं दिया है, ये अभी गाय का चित्र आता तो सही रहता। तो इसमें है it is a cow, वे एक गाय हैं। तो इस वाक्य का अभी हिंदी अनुवाद करोगे ना तो उसमें सही वाक्य दिया है what is that, वह क्या है, it is a cow, वे एक गाय है। आगे है तीसरा वाक्य what is that, वह क्या है। तो सामने देखो क्या दिखाई दे रही है, गोट, गोट यानी बकरी। It is a goat, वे एक बकरी हैं। चौथा वाक्य है what is that, वह क्या है। तो सामने देखो किसका चित्र दिखाई दे रहा है, हैन, हैन यानी मुर्गी। It is a hen, वे एक मुर्गी हैं।
इसके बाद देखो पांचवा वाक्य है what is that वह क्या है? तो सामने देखो क्या दिखाई दे रहे हैं? हॉर्स। हॉर्स यानी घोड़ा। It is a horse वे एक घोड़ा है। छठा वाक्य है what is that वह क्या है? तो सामने देखो क्या दिखाई दे रहा है? पीकॉक। पीकॉक यानी मोर। It is a peacock वह एक मोर है। तो इस कार्य को आप अपनी किताब से देख के पुनः पढ़ोगे और याद भी करोगे। इसको एक दो बार आप अच्छी तरह मन लगा के पढ़ोगे तो ये किताब का पाठ पढ़ना आपके लिए सरल हो जाएगा। इसके बाद देखो, इसी पाठ का ये हिंदी अनुवाद मैंने दिया है। जैसे इस कॉपी में मैंने इस कार्य को करके दिखाया है, वैसे ही आप सुंदर सुंदर अक्षरों में अपनी कॉपी में इस कार्य को करोगे। तो ये पहला वाक्य है। इसके बाद देखो, यह है दूसरा वाक्य। दूसरा वाक्य कुछ गलत छपा हुआ था, तो इसमें देखो मैंने ऐसे ही करके दिखाया है, ऐसे आपको कर लेना। तो इस सारे कार्य को आप अच्छी तरह अपनी कॉपी में उतारोगे, एकदम सुंदर सुंदर। ये देखो, और कॉपी में उतारने के बाद इस कार्य को आप अच्छी तरह याद करोगे। धन्यवाद।